भारत में पत्रकारिता की शुरुआत 29 जनवरी 1780 को कलकत्ता में हिक्कीज बंगाल गजट और कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर के प्रकाशन के साथ हुई। वह अंग्रेजी साप्ताहिक समाचार पत्र था। उसे इंग्लैंड से भारत आए जेम्स अगस्टस हिक्की ने निकाला था। इसीलिए कहा जाता है कि भारत में पत्रकारिता इंग्लैंड से आई विधा है, जिसके तीन घोषित उद्देश्य रहे हैं। पहला, सूचना देना, दूसरा, शिक्षित करना और तीसरा, मनोरंजन। जेम्स अगस्टस हिक्की खुद अंग्रेज थे, किंतु अंग्रेजी शासन के अनौचित्य को टोकने में वे जरा भी नहीं हिचकते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी और वारेन हेस्टिंग्स की आलोचना करने के कारण जेम्स अगस्टस हिक्की को जेल भेजा गया, उन पर जुर्माने लगाए गए, किंतु हिक्की ने अपना रवैया नहीं बदला। इसीलिए कहना चाहिए कि भारत में पत्रकारिता का जन्म प्रतिरोध की संस्कृति से हुआ। हिक्कीज बंगाल गजट 29 जनवरी 1780 से 16 मार्च 1782 तक कलकत्ता से निकलता रहा। संपादक के नाम पत्र स्तंभ की शुरुआत करने का श्रेय भी हिक्कीज बंगाल गजट और कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर को जाता है। जिस तरह अंग्रेजी पत्रकारिता का जन्म कलकत्ता में हुआ, उसी तरह चार भारतीय भाषाओं बांग्ला, उर्दू, फारसी और हिंदी की पत्रकारिता का जन्म भी कलकत्ता में हुआ। उर्दू का पहला समाचार पत्र जाम ए जहानुमा 27 मार्च 1822 को कलकत्ता से ही निकला। उस साप्ताहिक के मालिक हरिहर दत्त और संपादक मुंशी सदासुख मिर्जापुरी थे। जाम ए जहानुमा में फारसी में छपने वाला एक स्तंभ इतना लोकप्रिय हुआ कि 29 मई 1822 से उस पूरे अखबार को फारसी में ही निकाला जाने लगा। हालांकि तब तक फारसी का एक और समाचार पत्र मिरात उल अखबार कलकत्ता से ही निकलने लगा था। उसे 20 अप्रैल 1822 को राजा राम मोहन राय ने निकाला था। इस तरह मिरात उल अखबार को फारसी का पहला अखबार होने का गौरव प्राप्त है। वह साप्ताहिक समाचार पत्र था। 20 अप्रैल 1822 को मिरात उल अखबार की पहली संपादकीय टिप्पणी में राजा राम मोहन राय ने लिखा था, कुछ अंग्रेज देश और विदेश के समाचार प्रकाशित करते हैं, किंतु इससे केवल वे ही लोग लाभ उठा पाते हैं जो अंग्रेजी जानते हैं।
जो लोग अंग्रेजी नहीं जानते वे उनसे अनजान बने रहते हैं। ऐसी दशा में मुझे फारसी में एक साप्ताहिक अखबार प्रकाशित करने की आवश्यकता प्रतीत हुई। बहुत से लोग फारसी जानते हैं, अतः यह अखबार बहुत से लोगों तक पहुंचेगा। संक्षेप में इस पत्र के प्रकाशन से मेरा अभिप्राय यह है कि जनता के समक्ष ऐसी बातें प्रस्तुत की जाएं जिनसे उनके अनुभव में वृद्धि हो, सामाजिक प्रगति हो, सरकार को जनता की स्थिति मालूम रहे और जनता को सरकार के कामकाज और नियम कानूनों की जानकारी मिलती रहे। मिरातुल अखबार साल भर ही निकल सका। 4 अप्रैल 1823 को मिरात उल अखबार का अंतिम अंक निकला, जिसकी संपादकीय में राजा राम मोहन राय ने लिखा था, शपथ पत्र पर विश्वास दिलाने के बाद भी जब प्रतिष्ठा को आघात लगता है और हर समय लाइसेंस रद्द करने का भय बना रहता है, तब दुनिया के समक्ष मुंह दिखाने लायक नहीं होता। इससे मन की शांति भी भंग होती है। स्वभावतः मनुष्य से गलती होती है। अपनी भावना को अभिव्यक्ति देते समय जिन शब्दों और मुहावरों का प्रयोग किया जाता है तो उनका अपने पक्ष में अर्थ निकालकर शासन के रोष का सामना करना पड़ता है। राजा राम मोहन राय ने लॉर्ड विलियम बेंटिंक की सहायता से महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष किया और कानून बनवाकर सती प्रथा को अवैध करार दिया और उस मुद्दे पर सामाजिक नवजागरण लाने के लिए राजा राम मोहन राय ने पत्रकारिता को माध्यम बनाया। राजा राम मोहन राय की प्रेरणा से ही गंगाधर भट्टाचार्य ने 1816 में कलकत्ता से बंगाल गजट का प्रकाशन प्रारंभ किया था। किसी भी भारतीय द्वारा प्रकाशित होने वाला वह पहला समाचार पत्र था। राजा राम मोहन राय की ही प्रेरणा से 4 दिसंबर 1821 को ताराचंद दत्त और भवानी चरण बंदोपाध्याय ने बांग्ला साप्ताहिक संवाद कौमुदी का प्रकाशन प्रारंभ किया था। उस समाचार पत्र में भी राजा राम मोहन राय की भावनाओं के अनुकूल सामग्री छापी जाती थी। राजा राम मोहन राय ने संवाद कौमुदी को सती प्रथा के खिलाफ अभियान बना डाला था। संवाद कौमुदी ने पारिवारिक रीति रिवाजों, तीज त्योहारों और धार्मिक कर्मकांडों पर ज़्यादा खर्च किए जाने का विरोध किया और यह अपेक्षा की कि यह धन कला और विज्ञान पर खर्च किया जाए। राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा के खिलाफ एशियाटिक जर्नल के जुलाई 1819 के अंक में सारगर्भित लेख लिखा। उन्होंने 1821 में द्विभाषी ब्रह्मनिकल मैगजीन निकाली। उसके तीन अंक ही निकले, किंतु हर अंक में राजा राम मोहन राय ने ऐसे लेख लिखे जिनमें धार्मिक कुरीतियों पर प्रहार किया गया था। राजा राम मोहन राय ने साप्ताहिक बंगदूत भी निकाला, जिसमें हिंदी, बांग्ला तथा फारसी का प्रयोग किया जाता था।
साप्ताहिक बंगदूत बयासी दिनों तक ही चल पाया, किंतु उसका प्रबुद्ध जगत में पर्याप्त स्वागत हुआ। राजा राम मोहन राय ने बंगदूत में अपने प्रयोजन की घोषणा हिंदी कविता में करते हुए कहा था, बंगला के दूत पुत यही वायु को जानो, होए विदित सब देश, क्लेश को लेश न मानो। उसी परिवेश में हिंदी पत्रकारिता का जन्म हुआ। हिंदी का पहला समाचार पत्र उदंत मार्तंड कलकत्ता से 30 मई 1826 को निकला था। वह साप्ताहिक था। जुगल किशोर शुक्ल ने उदंत मार्तंड की पहली संपादकीय टिप्पणी में अपने उद्देश्य को स्पष्ट करते हुए कहा था, यह उदंत मार्तंड अब पहले पहल हिंदुस्तानियों के हित के हेत जो आज तक किसी ने नहीं चलाया। इन शब्दों पर ध्यान दीजिए, हिंदुस्तानियों के हित के हेतु। इसे हिंदी पत्रकारिता की आदि प्रतिज्ञा मानना चाहिए। उस प्रतिज्ञा में यह अंतर्निहित है कि पत्रकारिता वह है जो हिंदुस्तानियों के हित से बधी हो। कानूनी कारणों और ग्राहकों से पर्याप्त सहयोग नहीं मिलने के कारण 19 दिसंबर 1827 को जुगल किशोर शुक्ल को उदंत मार्तंड का प्रकाशन बंद करना पड़ा। 19 दिसंबर 1827 को उदंत मार्तंड के उनासीवें अंक में एक नोट प्रकाशित हुआ था, जिसमें कहा गया था, आज दिवस लौ उग चुक्यों मार्तंड उदंत, अस्ताचल को जात है दिनकर दिन अब अंत। उदंत मार्तंड का प्रकाशन बंद करने को बाध्य होने के बावजूद जुगल किशोर शुक्ल की निष्ठा खंडित नहीं हुई थी। यदि उनकी निष्ठा टूट गई होती तो कदाचित समाचार पत्र के पुनः प्रकाशन का वे साहस न कर पाते। जुगल किशोर शुक्ल ने 1850 में साम दंड मार्तंड नामक दूसरा समाचार पत्र प्रकाशित किया था। उदंत मार्तंड और साम दंड मार्तंड के प्रकाशन के बीच की अवधि में विभिन्न स्थानों से कठिन परिस्थितियों में हिंदी में कई समाचार पत्र प्रकाशित हुए, जैसे 1845 में गोविंद नारायण थत्ते के संपादन में निकला बनारस अखबार, कलकत्ता से 11 जून 1846 को निकला मार्तंड और 6 मार्च अठारह सौ उनचास को इंदौर से निकला मालवा अखबार। अठारह सौ बावन में साप्ताहिक अखबार ग्वालियर निकला। उसके संपादक लक्ष्मण दास भटनागर थे। 8 जून अठारह सौ चौवन को कलकत्ता से श्याम सुंदर सेन ने हिंदी का पहला दैनिक समाचार पत्र निकाला, जिसका नाम था समाचार सुधा वर्षण।
समाचार सुधावर्षण हिंदी और बांग्ला दोनों में निकलता था। आरंभ के दो पृष्ठ हिंदी में और बाकी पृष्ठ बांग्ला में निकलते थे। वह अखबार 1873 तक निकला। उस जमाने में इतने दिनों तक किसी दैनिक अखबार का निकलना ही अपने आप में बड़ी बात थी। तब समाचार पत्रों का प्रकाशन एक मिशन को लेकर होता था। वह मिशन था स्वाधीनता संग्राम के लिए जनमानस को तैयार करने का। इसके लिए समाचार पत्रों को ब्रिटिश हुकूमत का बराबर कोपभाजन बनना पड़ा, पर तब भी मिशन की पत्रकारिता को कमजोर नहीं किया जा सका। समाचार सुधावर्षण ने अठारह के प्रथम स्वाधीनता संग्राम में ब्रिटिश सेना के अत्याचारों की खबर लगातार प्रकाशित की। 26 मई अठारह के अंक में समाचार सुधावर्षण ने लिखा, हाल ही में अंग्रेजों ने हमारे धर्म को नष्ट करने का प्रयास किया, अतः ईश्वर उन पर क्रुद्ध है। ऐसा आभास मिलता है कि ब्रिटिश साम्राज्य का अब अंत आ गया। जब दास मालिक को जवाब देने लगता है तब समझ लो मालिक का अंत निकट है। साम्राज्य पर जब संकट पड़ा तब गवर्नर ने अनेक वायदे किए, लेकिन विद्रोही सेना का उन वायदों पर कोई विश्वास नहीं। वे युद्ध को समाप्त करने के पक्ष में नहीं। सच्ची बात तो यह है कि युद्ध में दम आ रहा है और अनेक क्षेत्रों की जनता सेना में मिल रही है। 5 जून अठारह के अंक में समाचार सुधावर्षण ने लिखा कि मेरठ और दिल्ली के विद्रोह ने गवर्नर को इतना भयभीत कर दिया है कि उसने अपने सुरक्षा कर्मियों की संख्या बढ़ा दी और राजनिवास के सभी रास्तों को प्रतिदिन रात आठ बजे बंद करने का आदेश दिया। गवर्नर की दयनीयता का आलम यह है कि वह प्रतिदिन दमदम बैरकपुर में जाकर सिपाहियों से दोनों हाथ जोड़कर कहता, मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा जिससे आपके धर्म को ठेस पहुंचे। आपका धर्म जो कहे वही करिए, इसके लिए आपको कोई नहीं रोकेगा। श्याम सुंदर सेन ने समाचार सुधावर्षण के पाँच, नौ और 10 जून अठारह के अंकों में भी विप्लवी सेना की तैयारी के समाचारों को साहस के साथ प्रकाशित किया था। उन समाचारों से ब्रिटिश सरकार इतनी डर गई कि गवर्नर जनरल ने 12 जून अठारह को श्याम सुंदर सेन पर मुकदमा चलाने का फैसला किया। उससे बेपरवाह श्याम सुंदर सेन ने समाचार सुधावर्षण में दिल्ली के अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वारा 25 अगस्त अठारह को जारी घोषणा पत्र को प्रमुखता से प्रकाशित किया।
वह घोषणा पत्र भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम का विरल दस्तावेज है। उस घोषणा पत्र में बहादुर शाह जफर ने कहा था, खुदा ने जितनी बरकतें इंसान को अता की हैं, उसमें सबसे कीमती बरकत आज़ादी है। क्या वह जालिम फिरंगी जिसने धोखा देकर हमसे यह बरकत छीन ली है, हमेशा के लिए हमें उससे महरूम रखेगा? क्या खुदा की मर्जी के खिलाफ इस तरह का काम हमेशा जारी रह सकता है? नहीं, कभी नहीं। फिरंगियों ने इतने जुल्म किए हैं कि उनके गुनाहों का प्याला लबरेज हो चुका है। यहाँ तक कि हमारे पाक मजहब का नाश करने की नापाक ख्वाहिश भी उनमें पैदा हो गई है। क्या तुम अब भी खामोश बैठे रहोगे? खुदा यह नहीं चाहता कि तुम खामोश रहो, क्योंकि खुदा ने हिंदुओं और मुसलमानों के दिलों में उन्हें मुल्क से बाहर निकालने की ख्वाहिश पैदा कर दी है और खुदा के फजल और तुम लोगों की बहादुरी के प्रताप से जल्द ही अंग्रेज़ों को इतनी कामिल शिकस्त मिलेगी कि हमारे इस मुल्क हिंदुस्तान में उनका जरा भी निशान न रह जाएगा। हमारी फौज में छोटे और बड़े की तमीज़ भुला दी जाएगी और सबके साथ बराबरी का बर्ताव किया जाएगा, क्योंकि इस पाक जंग में अपने धर्म की रक्षा के लिए जितने लोग तलवार खींचेंगे वे सब एक समान यश के भागी होंगे। वे सब भाई हैं, उनमें छोटे बड़े का कोई भेद नहीं। इसलिए मैं अपने तमाम हिंदू भाइयों से कहता हूँ, उठो और ईश्वर के बताए उस परम कर्तव्य को पूरा करने के लिए मैदान ए जंग में कूद पड़ो। अठारह में ही लॉर्ड कैनिंग ने लेखन और मुद्रण की आज़ादी पर अंकुश लगाने के लिए एडम रेगुलेशन लगा दिया। उसी के तहत समाचार सुधावर्षण पर मुकदमा चला, लेकिन श्याम सुंदर सेन ने तर्क दिया कि उस समय तक भारत का वैधानिक शासक मुगल बादशाह था और जिसे देश का शासक माना जाता हो उसके फरमान को छापना देशद्रोह की तकनीकी परिभाषा के अंतर्गत नहीं आता। उस घटना के बाद भी अंग्रेज सरकार का जहां भी प्रतिकार हो रहा था उसके समाचार श्याम सुंदर सेन अपने दैनिक समाचार पत्र समाचार सुधावर्षण में छापते रहे। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का एक और प्रबल समर्थक समाचार पत्र था पयामे आज़ादी। नाम के अनुरूप ही वह पत्र आज़ादी का संदेश लेकर आया। उसका प्रकाशन अजीमुल्ला खां के संपादन में 8 फरवरी अठारह सौ सत्तावन को दिल्ली से शुरू हुआ था। बहादुर शाह जफर के पुत्र बेदार बख्त उसके प्रकाशक और मुद्रक थे। समाचार सुधावर्षण की तरह ही पयामी आज़ादी ने भी बहादुर शाह जफर का घोषणा पत्र छापा था, पूरा का पूरा।
पयाम आज़ादी कोई नियतकालीन समाचार पत्र नहीं था। वह कभी रोज़, कभी हफ्ते में दो बार, कभी एक ही बार निकलता था। पहले वह उर्दू में निकला, फिर हिंदी भी उसके साथ जुड़ गई। हिंदी उर्दू के उस समाचार पत्र ने यद्यपि ज़्यादा लंबी उम्र नहीं पाई, तथापि वह जितने दिन जिया, दहकते शोले की तरह जिया। प्रथम स्वाधीनता संग्राम के विफल होते ही पयाम आज़ादी पर कुठाराघात हुआ। बेदार बख्त को फांसी की सजा दी गई और कहा जाता है कि जिन लोगों के घर में पयाम आज़ादी की प्रतियां पाई गईं, उन्हें भी मौत के घाट उतार दिया गया। उस काल के एक अन्य समाचार पत्र हिंदू पैट्रियट ने भी अठारह सौ सत्तावन की जनक्रांति का समर्थन किया था। उस समाचार पत्र के संपादक हरिश्चंद्र मुखोपाध्याय ने अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम के रक्तरंजित वृतांत अपने समाचार पत्र में लगातार प्रकाशित किए। पयाम आज़ादी, समाचार सुधावर्षण और हिंदू पैट्रियट जैसे समाचार पत्रों ने अंग्रेजी हुकूमत की परवाह नहीं की और वे जनता की आकांक्षा को वाणी देते रहे। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम में तत्कालीन समाचार पत्रों की भूमिका को देखते हुए लॉर्ड कैनिंग ने प्रेस को नियंत्रित करने के लिए 13 जून अठारह सौ सत्तावन को प्रिंटिंग प्रेस और उसके उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया। ब्रिटिश सरकार ने लाइसेंस प्रदान करने और उसे रद्द करने का अधिकार अपने पास रखा। लॉर्ड कैनिंग के उस अधिनियम को गला घोंटू कानून नाम दिया गया। उस एक्ट के माध्यम से सरकार किसी भी समाचार पत्र, पुस्तक या अन्य मुद्रित सामग्री के प्रकाशन या प्रसार को प्रतिबंधित कर सकती थी। उसे हिंदी और अंग्रेजी समाचार पत्रों पर समान रूप से लागू किया गया। प्रकाशक और मुद्रक का नाम तथा प्रकाशन स्थल का संपूर्ण पता देना आवश्यक कर दिया गया। गला घोंटू कानून को एक वर्ष के लिए लागू करते हुए लॉर्ड कैनिंग ने लिखा, मुझे संदेह है कि इस बात को पूरी तरह समझा भी जा रहा है या नहीं कि पिछले कुछ हफ्तों से भारतीय समाचार पत्र भी भारतीय जनता को जानकारी देने के नाम पर उनके हृदय में राजद्रोह का जहर उड़ेलने की धृष्टता तक पहुंच चुके हैं। यह काम कड़ी मेहनत, चतुराई और कौशल से किया जा रहा है। अपने उद्देश्य के बारे में झूठ मूठ के ऊंचे ऊंचे दावे किए जा रहे हैं और सरकार तथा उसके प्रजाजनों के बीच असंतोष और नफरत के बीज बोए जा रहे हैं। उस कालखंड में अंग्रेजों द्वारा किए गए भीषण दमन और अत्याचारों के कृत्यों की जानकारी चांद के फांसी अंक में दी गई है।
चांद के फांसी अंक में छपे ख्वाजा हसन निज़ामी के लेख में बहादुर शाह जफर के प्रति इलाही बख्श और रज्जब अली के विश्वासघात का वर्णन किया गया है। चांद के फांसी अंक से यह भी पता चलता है कि बादशाह बहादुर शाह जफर, बेगम जीनत महल और शाहजादे कैसे गिरफ्तार हुए, शाहजादे कैसे हडसन द्वारा गोली से मारे गए, कैसे शाहजादे का कटा सिर थाल में रखकर हडसन ने बादशाह के सामने पेश किया। इसका वर्णन करते हुए ख्वाजा हसन निज़ामी ने अपने लेख में लिखा है, हडसन ने कहा, यह आपकी नज़र है जो बंद हो गई थी और जिसको जारी करने के लिए आपने गदर में शिरकत की थी। यह वही हडसन था जिसने जफर से कहा था, दम दमे में दम नहीं, अब खैर मांगो जान की, ए जफर ठंडी हुई शमशीर हिंदुस्तान की। उसके जवाब में जफर ने कहा था, गाजियों में बू रहेगी जब तलक ईमान की, तख्ते लंदन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की। उस समय की हिंदी पत्रकारिता के तेवर को देखकर अकबर इलाहाबादी की उद्भावना बरबस याद आ जाती है। खींचो न कमानों को न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। ब्रिटिश साम्राज्यशाही तोप का मुकाबला भारतीय पत्रकारों ने अखबार से किया था और ऐतिहासिक तथ्य है कि साम्राज्यशाही गुमान को झुकना पड़ा था। हिंदी पत्रकारिता का दूसरा दौर भारतेंदु हरिश्चंद्र से आरंभ होता है। भारतेंदु ने बनारस से 15 अगस्त अठारह को कवि वचन सुधा का प्रकाशन प्रारंभ किया था। कवि वचन सुधा का आदर्श वाक्य था, अपधर्म छूटे स्वत्व निज भारत गहे, यानी भारत अपने स्वत्व को प्राप्त करे। देश प्रेम की चेतना को दीप्त करते भारतेंदु हरिश्चंद्र ने कवि वचन सुधा के 23 मार्च 1874 के अंक में स्वदेशी का एक प्रतिज्ञा पत्र प्रकाशित किया था। उसमें उन्होंने लिखा था, हम लोग सर्वांतदासी सत्र स्थल में वर्तमान सर्वद्रष्टा और नित्य सत्य परमेश्वर को साक्षी देकर यह नियम मानते हैं और लिखते हैं कि हम लोग आज के दिन से कोई विलायती कपड़ा नहीं पहरेंगे। भारतेंदु का वह प्रतिज्ञा पत्र समूचे हिंदी समाज की प्रतिज्ञा बन गया था। भारतेंदु ने स्वदेशी आंदोलन की नींव तब रख दी थी जब न कांग्रेस का स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था, न ही बंग भंग आंदोलन हुआ था। कांग्रेस की तो स्थापना ही 1885 में हुई थी और उसके 11 साल पहले ही स्वदेशी आंदोलन की आधारशिला भारतेंदु ने कवि वचन सुधा के मार्फत रख दी थी।
कवि वचन सुधा के 8 जून 1874 के अंक में भारतेंदु ने अंग्रेजों की प्रभुता को ललकारते हुए देशवासियों का आवाहन किया था। उन्होंने कहा था, भाइयों, अब तो सन्नद्ध हो जाओ और ताल ठोक के इनके सामने खड़े हो जाओ। देखो, भारतवर्ष का धन बाहर न जाने पावे, यह उपाय करो। भारतेंदु ने 15 अक्टूबर 1873 को हरिश्चंद्र मैगजीन का प्रकाशन प्रारंभ किया। उसके केवल आठ अंक ही निक, निकल सके। उसके बाद उसका नाम हरिश्चंद्र चंद्रिका कर दिया गया। भारतेंदु ने हरिश्चंद्र चंद्रिका, नवोदित हरिश्चंद्र चंद्रिका भी निकाली। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने 1874 में स्त्रियों की मासिक पत्रिका बालाबोधिनी का प्रकाशन प्रारंभ किया। उसके एक साल पहले 1873 में मदन मोहन भट्ट ने बिहार बंधु का प्रकाशन प्रारंभ किया। बाद में भट्ट जी ने संपादन का भार अपने भाई केशवराम भट्ट को सौंप दिया। केशवराम भट्ट ने लगातार 30 वर्षों तक उसका संपादन किया। बालकृष्ण भट्ट के संपादन में 1877 में हिंदी प्रदीप निकला। हिंदी प्रदीप ने भारतीय ज्ञान परंपरा का प्रसार किया। 1908 में माधव शुक्ल की बम शीर्षक कविता छापने पर हिंदी प्रदीप पर जुर्माना लगा, जिसे न चुका पाने के कारण उसका प्रकाशन बंद हो गया। सन 1878 में छोटेलाल मिश्र के संपादन में भारत मित्र, अठारह में सदानंद मिश्र के संपादन में सार सुधानिधि और 1880 में दुर्गा प्रसाद मिश्र के संपादन में उचित वक्ता का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। सदानंद मिश्र ने सार सुधानिधि के दूसरे वर्ष के 25वें अंक की संपादकीय टिप्पणी में लिखा था, भारत के दुर्भाग्य को अपना दुर्भाग्य और भारत के सौभाग्य को अपना सौभाग्य समझो, नहीं तो भारत का दुर्भाग्य कदापि दूर नहीं होगा। इसी तरह दुर्गा प्रसाद मिश्र ने उचित वक्ता के 12 मई अठारह के अंक में देशी संपादकों को संबोधित करते हुए कहा था, देशी संपादकों सावधान, कहीं जेल का नाम सुनकर किंग कर्तव्य विमूढ़ मत हो जाना। यदि धर्म की रक्षा करते हुए, यदि गवर्नमेंट को सत परामर्श देते हुए जेल जाना पड़े तो क्या चिंता है, इससे मानहानि नहीं होती। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्म 1885 में हुआ और उसी साल पहली नवंबर को काला कांकर से राजा रामपाल सिंह के संरक्षण में हिंदी का दैनिक समाचार पत्र हिंदोस्थान निकला। अमृतलाल चक्रवर्ती उस समाचार पत्र के उप संपादक बनाए गए। अठारह में मदन मोहन मालवीय हिंदुस्तान के प्रधान संपादक बने। हिंदुस्तान कांग्रेस की नीति पर चलने वाला राष्ट्रवादी समाचार पत्र था।
मालवीय जी की संपादकीय नीति का मुख्य मकसद था भारत की स्वराज्य प्राप्ति और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में प्रतिष्ठित करना। उसी दौरान लाला बलदेव सिंह ने अप्रैल अठारह सौ सतासी में रीवा से हिंदी पाक्षिक भारत भ्राता का प्रकाशन प्रारंभ किया। भारत भ्राता ने अंग्रेज सरकार की कई नीतियों का विरोध किया। योगेंद्र चंद्र बसु ने 1890 में हिंदी बंगवासी का प्रकाशन प्रारंभ किया और उसके संपादन का दायित्व अमृतलाल चक्रवर्ती को सौंपा। हिंदी बंगवासी को निकले एक साल ही हुआ था कि अंग्रेज सरकार ने एज ऑफ कॉन्सेंट बिल पारित कर दिया। अमृतलाल चक्रवर्ती ने हिंदी बंगवासी में उसका पुरजोर विरोध किया। सरकार ने उन पर राजद्रोह का मुकदमा चलाया। उन्हें तीन दिनों तक जेल में रहना पड़ा। उस घटना से हिंदी बंगवासी की प्रसिद्धि बढ़ गई, उसकी प्रसार संख्या भी बढ़ गई। अमृतलाल चक्रवर्ती दस वर्षों तक हिंदी बंगवासी के संपादक रहे। हिंदी बंगवासी ने हिंदी पत्रकारिता में कई नए प्रयोग किए। समाचारों को विषय और स्थान के अनुसार समायोजित करने की शुरुआत हिंदी बंगवासी ने ही की। तीसरे पृष्ठ का नाम होता था कलकत्ता और मुफस्सिल। उस पृष्ठ पर कलकत्ता और आसपास की खबरें छापी जाती थीं। उसमें समाचार भेजने वाले का नाम भी छापा जाता था। प्रेषक अपना नाम छापने के कारण बेहद सजग रहता था। हिंदी बंगवासी ने विज्ञापन का भी नया तरीका अपनाया। कलकत्ता से बाहर जाने वाली गाड़ियों पर अखबार का पोस्टर चिपका दिया जाता था। अंबिका प्रसाद वाजपेयी ने लिखा है, पत्रकारिता का प्राथमिक विद्यालय था हिंदी बंगवासी। पत्रकार के लिए भाषा की एकरूपता पहली आवश्यकता है। एक शब्द जिस रूप में एक जगह लिखा गया है उसी रूप में सर्वत्र लिखा जाना चाहिए। यह बात हिंदी बंगवासी में कुछ दिन काम करने से आ जाती थी। हिंदी बंगवासी के बारे में बाल मुकुंद गुप्त ने लिखा है, अमृतलाल चक्रवर्ती के संपादन में हिंदी बंगवासी नए ढंग का अखबार निकला। हिंदी में उसके पहले वैसा अखबार कभी नहीं निकला था। खबरें ताज़ा ताज़ा उसमें निकलने लगी जो अन्य हिंदी अखबारों में नहीं होती थीं। वह खूब फैलने लगा, विशेषकर बिहार और युक्त प्रदेश में उसका बड़ा आदर हुआ। बंबई से अठारह सौ छियानवे में श्री वेंकटेश्वर समाचार का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। वह साप्ताहिक समाचार पत्र था। रामदास वर्मा, लज्जा शंकर मेहता उसके संपादक रहे। एक समय श्री वेंकटेश्वर समाचार की प्रसार संख्या हिंदी बंगवासी और भारत मित्र से भी अधिक हो गई। बीसवीं शताब्दी के आरंभ के साथ ही हिंदी पत्रकारिता का तीसरा दौर प्रारंभ होता है।
सन 1900 ईस्वी में इलाहाबाद के इंडियन प्रेस से मासिक पत्रिका सरस्वती निकली। आरंभ में उसके संपादन का भार एक समिति को दिया गया था, जिसमें बाबू श्याम सुंदर दास, बाबू राधा कृष्ण दास, बाबू कार्तिक प्रसाद, बाबू जगन्नाथ दास और किशोरीलाल गोस्वामी शामिल थे। प्रवेशांक के मुख्य पृष्ठ पर पाँच चित्र छपे थे। सबसे ऊपर वीणावादिनी सरस्वती का चित्र था, ऊपर बाईं ओर सूरदास और दाईं ओर तुलसीदास तथा नीचे बाईं ओर राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद और बाबू हरिश्चंद्र के चित्र छपे थे। एक साल बीतते न बीतते यह स्पष्ट हो गया कि संपादक मंडल से काम नहीं चलेगा। अतः जनवरी 1901 से बाबू श्याम सुंदर दास ने संपादक का दायित्व संभाला। 1902 के आखिर में उन्होंने भी संपादन करने में असमर्थता जताई और नए संपादक के रूप में महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम सुझाया। पत्रिका के मालिक चिंतामणि घोष द्विवेदी जी के महत्व से परिचित थे। उनके आग्रह पर द्विवेदी जी 1903 के जनवरी में सरस्वती के संपादक बने और 1920 तक वे सरस्वती का संपादन करते रहे। द्विवेदी जी ने सरस्वती को ज्ञान के सभी अनुशासनों का खुला मंच बनाया, जबकि भारत मित्र जैसे समाचार पत्र राष्ट्रवादी चेतना को उस समय बल पहुँचा रहे थे। भारत मित्र में प्रकाशित शिवशंभू के चिट्ठे के माध्यम से बाल मुकुंद गुप्त ने ब्रिटिश हुकूमत को ललकारा था। 11 अप्रैल 1903 के अंक में बाल मुकुंद गुप्त ने लिखा था, अपने माई लॉर्ड जब से भारतवर्ष में पधारे हैं, बुलबुलों का स्वप्न ही देखा है या सचमुच कोई करने के योग्य काम भी किया है? खाली अपना ख्याल ही पूरा किया है या यहाँ की प्रजा के लिए भी कुछ कर्तव्य पालन किया? एक बार ये बातें बड़ी धीरता से मन में विचारिए, हिसाब कीजिए, नुमाइशी कामों के सिवा काम की बात आप कौन सी कर चले हैं और भड़कबाजी के सिवा ड्यूटी और कर्तव्य की ओर आपका इस देश में आकर कब ध्यान रहा है? इसी भाषा में 2 सितंबर 1905 को भारत मित्र के संपादक ने लॉर्ड कर्जन को संबोधित किया था। क्या आँख बंद करके मनमाने हुक्म चलाना और किसी की कुछ न सुनने का नाम ही शासन है? क्या प्रजा की बात पर कभी कान न देना और उसको दबाकर उसकी मर्जी के विरुद्ध जिद से सब काम किए चले जाना ही शासन कहलाता है? एक काम तो ऐसा बताइए जिसमें आपने जिद छोड़कर प्रजा की बात पर ध्यान दिया हो। 1907 पत्रकारिता के लिए युगांतरकारी वर्ष रहा। उस साल मदन मोहन मालवीय ने अभ्युदय, अंबिका प्रसाद वाजपेयी ने नृसिंह, जस्टिस शारदा चरण मित्र ने देवनागर का प्रकाशन प्रारंभ किया। 1907 में ही इलाहाबाद से शांति नारायण भटनागर ने उर्दू साप्ताहिक स्वराज्य का प्रकाशन प्रारंभ किया।
वह कुल ढाई साल ही निकला। उसके सब मिलाकर पचहत्तर अंक निकले, किंतु उसके कुल आठ संपादकों को कुल मिलाकर 125 वर्ष की जेल की सजा हुई। स्वराज्य के लिए संपादक का विज्ञापन छपता था और उसमें कहा जाता था, एक जौ की रोटी और एक प्याला पानी के वेतन पर स्वराज्य को संपादक की आवश्यकता है, जो हर संपादकी पर जेल जाने को तरजीह दे। इसके बावजूद स्वराज्य को संपादक का टोटा नहीं पड़ा। स्वराज्य का ध्येय वाक्य था, हिंदुस्तान के हम हैं, हिंदुस्तान हमारा है। 1907 में जस्टिस शारदा चरण मित्र ने देवनागर नामक पत्रिका का प्रकाशन किया और यशोदानंदन अखौरी और उमापति दत्त शर्मा को उसके संपादन का दायित्व सौंपा। देवनागर देश के दुर्भाग्य मोचन के लिए देवनागरी लिपि की महत्ता को ही रेखांकित नहीं करता था, हिंदी भाषा के राष्ट्रीय महत्व को भी बड़े बल के साथ प्रचारित करता था। इस प्रकार राष्ट्रीय एकता की आबो हवा रचने की भूमिका में सक्रिय था। 1907 में ही निकली अंबिका प्रसाद वाजपेयी की हिंदी पत्रिका नृसिंह। नृसिंह स्वराज्य का ही काम कर रही थी। नृसिंह के चौथे अंक में स्वराज्य की आवश्यकता शीर्षक लेख प्रकाशित हुआ था और उसमें कहा गया था कि स्वराज्य की आवश्यकता भारतवासियों को इसलिए है कि विदेशी सरकार उनके अभाव अभियोगों को समझने में असमर्थ है। स्वराज्य के बिना भारत की गति ही नहीं है। जिस प्रकार रोगी को औषधि की, भूखे को अन्न की और दरिद्र को धन की आवश्यकता है, उसी प्रकार भारत को स्वराज्य की आवश्यकता है। भारतवासियों के लिए तो दो ही मार्ग हैं, चाहे वे स्वराज्य लाभ कर अपना मनुष्यत्व बनाए रखें अथवा जंगली मनुष्यों की भांति पशुओं की श्रेणी में सम्मिलित हो जाएं। दोनों बातें भारतवासियों के अधीन हैं। नृसिंह के चौथे अंक में उसके संपादक अंबिका प्रसाद वाजपेयी ने लिखा था, स्वराज्य होने का पहला लाभ यही है कि स्वराज्य प्राप्त जाति अपनी सुविधा से वाणिज्य और व्यापार के लिए आइन कानून बना सकती है और इस प्रकार देश की आर्थिक उन्नति का मार्ग उन्मुक्त कर सकती है। 9 नवंबर 1913 को गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रताप निकाला। प्रताप के प्रवेशांक के संपादकीय वक्तव्य में गणेश शंकर विद्यार्थी ने प्रतिज्ञा करते हुए कहा था, हम अपने देश और समाज की सेवा के पवित्र काम का भार अपने ऊपर लेते हैं। हम अपने भाइयों और बहनों को उनके कर्तव्य और अधिकार समझाने का यथाशक्ति प्रयत्न करेंगे। राजा और प्रजा में, एक जाति और दूसरी जाति में, एक संस्था और दूसरी संस्था में बैर और विरोध, अशांति और असंतोष न होने देना हम अपना परम कर्तव्य समझेंगे। हम अपने देशवासियों को उन सब अधिकारों का पूरा हकदार समझते हैं जिनका हकदार संसार का कोई भी देश हो सकता है। प्रताप के उसी संपादकीय में गणेश शंकर विद्यार्थी ने लिखा था, जिस दिन हमारी आत्मा ऐसी हो जाए कि हम अपने प्यारे आदर्श से डिग जावें, जानबूझकर असत्य के पक्षपाती बनने की बेशर्मी करें और उदारता, स्वतंत्रता और निष्पक्षता को छोड़ देने की भीरुता दिखावें, वह दिन हमारे जीवन का सबसे अभागा दिन होगा। और हम चाहते हैं कि हमारी उस नैतिक मृत्यु के साथ ही हमारे जीवन का भी अंत हो जाए। 1919 में निकले स्वदेश की पहली संपादकीय टिप्पणी में दशरथ प्रसाद द्विवेदी ने स्वदेश का संकल्प लिखा था। उसमें उन्होंने कहा था, हम चाहते हैं कि संसार के अन्य स्वाधीन देशों के मनुष्यों की भांति हिंदुस्तानियों की भी गणना मनुष्यों में ही हो। इसीलिए जो स्वत्व और जितनी स्वतंत्रता एक स्वाधीन राष्ट्र के व्यक्ति को प्राप्त है, उतनी ही स्वतंत्रता हिंदुस्तानियों को भी प्राप्त हो। इसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए स्वदेश हमेशा समर्पित रहा। माखनलाल चतुर्वेदी ने 1920 में कर्मवीर का संपादन भार संभाला। उसी साल 5 सितंबर को वाराणसी से आज दैनिक का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। आज की प्रथम संपादकीय टिप्पणी में बाबूराव विष्णु पराड़कर ने लिखा था, हमारा उद्देश्य अपने देश के लिए सब प्रकार से स्वतंत्र उपार्जन है। हम हर बात में स्वाधीन होना चाहते हैं। हमारा लक्ष्य यह है कि हम अपने देश का गौरव बढ़ावें, अपने देशवासियों में स्वाभिमान का संचार करें, उनको ऐसा बनावें कि भारतीय होने का उन्हें अभिमान हो, संकोच न हो। उस समय महात्मा गांधी जननेता के रूप में भारतवासियों को सुलभ हुए थे और गांधी जी के लोकनायकत्व पर देश की आम जनता और बुद्धिजीवी समाज की आस्था दृढ़तर हो चली थी। गांधी जी ने भी राष्ट्रीय आंदोलन में पत्रकारिता की ताकत को महसूस किया। उन्होंने 1919 में यंग इंडिया और 1933 में हरिजन निकाला। बाबूराव विष्णु पराड़कर, माखनलाल चतुर्वेदी, गणेश शंकर विद्यार्थी और प्रेमचंद जैसे शीर्षस्थ संपादकों ने अपना प्रत्यय गांधी विचारधारा से जोड़ दिया था और गांधी जी के सत्याग्रह और राजनीतिक कार्यपंथा के प्रवक्ता बन गए थे। उस युग की प्रसिद्ध साहित्यिक पत्रिका मतवाला देश के उद्धार के लिए गांधी जी के नेतृत्व को जरूरी मानती थी। मतवाला के संपादक मंडल में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और पांडे बेचन शर्मा उग्र जैसे साहित्यकार थे। मतवाला ने 31 मई 1924 के अपने अंक में लिखा, यदि आप स्वतंत्रता के अभिलाषी हैं, अपने देश में स्वराज्य की प्रतिष्ठा चाहते हैं, तो तन, मन और धन से अपने नेता महात्मा गांधी के आदेशों का पालन करना आरंभ कीजिए। मतवाला ने 26 जनवरी 1924 की संपादकीय टिप्पणी के द्वारा गांधी जी का पक्ष समर्थन करते हुए लिखा था, हमें बिना विलंब सत्याग्रह की शरण लेकर लीडरों को इसका पिछलग्गू बनने के लिए बाध्य करना चाहिए, क्योंकि गांधी विहीन स्वराज्य यदि स्वर्ग से भी सुंदर हो तो वह नरक के समान त्याज्य है।
उस एक महात्मा पर ही शत शत स्वराज्य न्योछावर कर देने योग्य है। उसके बिना स्वराज्य का स्वप्न भी कैसा? वही हमारा प्रत्यक्ष स्वराज्य है। यदि वह हमारी आंखों के सामने बना रहे तो स्वराज्य चरणों पर लौटता रहेगा। जिस एक के बिना हमारा सब कुछ लवणहीन व्यंजन हो रहा है, उसी एक को पाकर हम अनेक एक हो सकते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी के संपादन में निकलने वाली प्रभा 1920 ईस्वी में जब गणेश शंकर विद्यार्थी के हाथ में आई और प्रताप के साथ प्रभा के संपादन का दायित्व उन्होंने सोत्साह स्वीकार किया, तो अपने मनोभाव का संकेत पहली ही संपाद की टिप्पणी में उन्होंने दिया था। उन्होंने लिखा था, आत्मरक्षा और आत्मविकास के लिए संसार की घटनाओं की क्रिया और प्रतिक्रिया का ज्ञान आवश्यक है। इस देश को ज्ञान की ऐसी ज्योति शिक्षा की परम आवश्यकता है जो नाविक को घटनाओं और घटाओं से आच्छादित मार्गों को ढूंढने में सहारा दे, उसे उसकी दिशा की सूचना दे, आसपास के कगारों की ऊंचाई नीचाई, भयंकरता और सौम्य का पता दे, आसपास वालों की घातों प्रतिघातों का ज्ञान दे और अंत में दे उसे पार करने के लिए प्रौढ़ मत, शुद्ध संकल्प और अदम्य उत्साह। प्रभा इस क्षेत्र में कुछ कार्य करेगी। 1924 में कलकत्ता से निकले युगांतर ने भी स्वाधीनता प्राप्ति को अपना प्रयोजन घोषित किया था। रामदहिन ओझा उस समाचार पत्र के संपादक थे। परिमल भट्ट उनके सहयोगी थे। युगांतर के हर अंक में गांधी जी के चित्र के साथ काव्य पंक्तियां जो छपती थीं वे हैं, मुक्त हो हाथ हथकड़ी टूटे, राष्ट्र का सिंहनाद घर घर हो, हे प्रभु देश में युगांतर हो। रामदहिन ओझा ने ब्रिटिश सरकार का विरोध इतनी प्रखरता से किया कि उन्हें कलकत्ता छोड़ने का आदेश दे दिया गया। उनकी पुस्तकें लालाजी की याद में और फिरंगियां कविता पुस्तक जब्त कर ली गई। युगांतर में रामदहिन ओझा की लेखनी अंग्रेजों के खिलाफ आग उगलती थी। उन्हें बंगाल से निष्कासित कर दिया गया, पर वे चुप कहां बैठने वाले थे। उसके पहले भी बलिया और गाजीपुर से वे निष्कासित किए जा चुके थे। रामदहिन ओझा खुलकर स्वाधीनता संग्राम में कूद पड़े। 16 मई 1921 को गिरफ्तार हुए, फिर 3 फरवरी 1922 को गिरफ्तार हुए। उनकी अंतिम जेल यात्रा 27 अक्टूबर 1930 को हुई। बलिया जेल में उन्हें भोजन के साथ जहर दिया जाता रहा। फलतः 18 फरवरी 1931 को वे शहीद हो गए। अहिंसावादी आंदोलन की वह पहली शहादत थी।
कृष्णदत्त पालीवाल ने 1925 में राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत समाचार पत्र सैनिक का प्रकाशन आगरा से शुरू किया था। लक्ष्मण नारायण गर्दे के संपादन में 27 दिसंबर 1925 को श्री कृष्ण संदेश साप्ताहिक निकला। 1926 में हिंदू पंच और सेनापति का प्रकाशन हुआ। उसी दौरान सरोज का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। नौजादिक लाल और राम प्रसाद पांडे उसके संपादक थे। रामानंद चट्टोपाध्याय ने 1928 में बनारसी दास चतुर्वेदी के संपादन में विशाल भारत का प्रकाशन प्रारंभ किया। विशाल भारत ने अनेक महत्वपूर्ण पुराने तथ्यों को उजागर किया। हिंदी पत्रकारिता पर ब्रजेंद्रनाथ बंदोपाध्याय, विष्णुदत्त शुक्ल, रुद्रदत्त शर्मा, अंबिका प्रसाद वाजपेयी, लक्ष्मण नारायण गर्दे के लेख और संस्मरण विशाल भारत ने प्रकाशित किए। उस काल के अन्य प्रमुख समाचार पत्रों में आदर्श, साहित्य, अभय, भविष्य, आवाज़, वर्तमान, बलिया गजट, सुदर्शन, देशभक्ति, क्रांतिकारी, मजदूर, रणचंडी, चंडिका, ज्वालामुखी आदि शामिल हैं। मुंशी प्रेमचंद ने 1930 में हंस निकाला। संपादक के रूप में प्रेमचंद एक तरफ अपने पाठकों को ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ महात्मा गांधी के आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रेरित करते थे, तो दूसरी तरफ अंग्रेजी शासन के कुकृत्यों और नृशंसता का तीव्र प्रतिवाद भी करते थे। इसीलिए उन्हें कई बार ब्रिटिश शासन का कोपभाजन भी बनना पड़ा। जागरण के 12 दिसंबर 1932 के अंक में प्रेमचंद ने स्वयं उस कोप का ब्यौरा दिया है। वे लिखते हैं, हंस की जमानत से हाल ही में गला टूटा है। पाँच महीने तक पत्र बंद रहा, इसलिए इतनी जल्दी जमानत का हुक्म पाकर हम क्षुब्ध हुए। उसी टिप्पणी में प्रेमचंद लिखते हैं, ऐसे वातावरण में जबकि हर संपादक के सिर पर तलवार लटक रही हो, राष्ट्र का सच्चा राजनीतिक विकास नहीं हो सकता। 1932 में भविष्य का प्रकाशन सिर्फ इसलिए बंद करा दिया गया क्योंकि उसमें ब्रिटिश हुकूमत के विरुद्ध टिप्पणी छपी थी। 1938 में आचार्य नरेंद्र देव ने संघर्ष का प्रकाशन लखनऊ से प्रारंभ किया। उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध छिड़ गया। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उन्नीस सौ उनतालीस में नागपुर में नवभारत और उसके एक वर्ष बाद 1940 में पटना से आर्यावर्त का प्रकाशन प्रारंभ हुआ। प्रथम विश्व युद्ध में ही पत्रकारिता में व्यवसाय वृत्ति की भावना घर कर गई थी। द्वितीय विश्व युद्ध में वह और बढ़ गई और उसने उद्योग का रूप लेना शुरू किया। ब्रिटिश सरकार के समर्थक समाचार पत्रों ने युद्ध के लिए ब्रिटेन को मदद देने की जनता से अपील की, किंतु राष्ट्रीय चेतना वाले समाचार पत्रों ने नारा दिया, न एक पाई न एक भाई।
1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भी समाचार पत्रों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। 1942 में ही इलाहाबाद में अखिल भारतीय समाचार पत्रों के संपादकों का सम्मेलन हुआ। उसमें तय हुआ कि समाचार पत्र संपादकीय नहीं छापेंगे, किंतु उसका निर्वाह नहीं हो पाया। द्वितीय विश्व युद्ध शुरू होने पर ब्रितानिया सरकार ने नए समाचार पत्रों के प्रकाशन पर रोक लगा दी और जो समाचार पत्र छप रहे थे उनके लिए न्यूज़ प्रिंट का कोटा निर्धारित कर दिया। समाचार पत्र मालिकों और संचालकों के साथ सरकार ने इस आशय का एक करार भी किया, जिसे मैक्सवेल करार कहा जाता है। करार के बाद भारत छोड़ो आंदोलन के कट्टर समर्थक आज और सैनिक का प्रकाशन कुछ दिनों के लिए बंद हो गया या उन्हें बंद करा दिया गया। राष्ट्रीय आंदोलन परवान चढ़ने लगा था कि आज़ाद हिंद फौज पर मुकदमा चला। राष्ट्रीय विचारधारा वाले सभी समाचार पत्रों ने उसका विरोध किया। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन का भी वैसे समाचार पत्रों ने विरोध किया, किंतु राष्ट्रीय नेताओं द्वारा उसे मंजूरी दी गई तो समाचार पत्रों ने भी उसे मंजूर कर लिया। उसी दौरान कुछ अंग्रेज उद्योगपतियों ने अपने समाचार पत्र प्रतिष्ठान भारतीयों को बेच दिए। बिड़ला परिवार ने समाचार पत्र जगत में सबसे पहले प्रवेश किया। घनश्याम दास बिड़ला ने इलाहाबाद से प्रकाशित लीडर और भारत, पटना से प्रकाशित सर्चलाइट के शेयर खरीद लिए। उन्होंने हिंदुस्तान टाइम्स के शेयर खरीदने के लिए मदन मोहन मालवीय को सहयोग दिया। हिंदी दैनिक हिंदुस्तान 1936 में दिल्ली से शुरू हुआ था। बंबई से टाइम्स ऑफ इंडिया और इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया निकालने वाली बेनेट कोनमैन कंपनी को रामकृष्ण डालमिया ने खरीद लिया। स्टेट्समैन सात औद्योगिक घरानों के हाथ में आ गया। अधिकतर समाचार पत्र अपनी तरह आज़ादी के लिए लड़ रहे थे। आज़ादी के बाद की हिंदी पत्रकारिता के दौर को देखें तो आज के संपादक बाबूराव विष्णु पराड़कर ने 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अपने अग्रलेख द्वारा देशवासियों को आगाह किया था। उन्होंने कहा था, आनंद में विभोर होकर हम कहीं अपना कर्तव्य न भूल बैठें। स्वतंत्र होने के साथ साथ हमारे कंधों पर जितना भारी उत्तरदायित्व आ गया है उसे हमें नहीं भूलना चाहिए। हमारी लेश मात्र की असावधानी का परिणाम अत्यंत घातक हो सकता है। हम जरा सी चूके नहीं कि सर्वनाश हमारे सम्मुख उपस्थित है। स्वाधीनता की बेला में समाचार पत्र जगत की व्यवसाय वृत्ति और बढ़ गई। पत्रकारिता जब उद्योग की शक्ल में तब्दील होने लगी तभी शुरू हुआ आरंभिक प्रेरणाओं, प्रयोजन और प्रतिज्ञाओं का क्षरण।
स्वाधीनता की बेला में हिंदी के कई दैनिक प्रारंभ हुए। उन दैनिकों के कई संस्करण भी विभिन्न स्थानों से निकलने लगे। स्वाधीनता के बाद व्यापक पाठक वर्ग बनाने वाली पत्र पत्रिकाएं रहीं Dainik Bhaskar, Dainik Jagran, Navbharat Times, Amar Ujala, Punjab Kesari, Hindustan, Sanmarg, Nai Duniya, Navbharat, Swadesh, Rajasthan Patrika, Rashtradoot, Dainik Navjyoti, Veer Arjun, Swatantra Bharat, Aaj, Aryavart, Navjivan, Purvanchal Prahari, Sentinel, Gandiv, Amrit Prabhat, Tarun Bharat, Deshbandhu, Prabhat Khabar, Dharmayug, Swatantra Chetna, Jansatta, Lokmat Samachar, Sarita, India Today, Maya, Mukta, Manohar Kahaniyan, Manorama, Kalyan, Kadambini, Kurukshetra, Vigyan Pragati, Akhand Jyoti, Balhans और इसी तरह की अन्य पत्रिकाएं। आज़ादी के बाद समाचार पत्रों की संख्या बढ़ी, प्रसार संख्या बढ़ी, बड़े बड़े औद्योगिक घराने समाचार पत्र उद्योग में आने लगे, क्योंकि उद्योगपतियों को लगा कि समाचार पत्रों से न सिर्फ मुनाफा कमाया जा सकता है, बल्कि समाचार पत्र एक हथियार भी होगा, हित साधक होगा और दबदबा भी रहेगा। इसलिए कई घराने समाचार पत्र उद्योग में आए। नई से नई टेक्नोलॉजी से समाचार पत्र छपने लगे, लेकिन मुद्रण क्रांति या सुधार के साथ विकृतियां भी आने लगीं। कई जगह जनहित की जगह व्यापारिक हित को बढ़ावा दिया जाने लगा। उन्नीस सौ बासठ में चीन ने भारत पर आक्रमण कर दिया और भारत की उसमें बुरी तरह पराजय हुई। लेकिन उसके तीन साल बाद ही लाल बहादुर शास्त्री की अगुवाई में भारत ने पाकिस्तानी आक्रमण का करारा जवाब दिया और विजय पाई। उससे हिंदी पत्रकारिता में एक नई चेतना आई। उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के समय भी हिंदी पत्रकारिता के नए तेवर दिखे। विष्णुकांत शास्त्री और धर्मवीर भारती की रिपोर्टिंग ने धर्मयुग के अनेक पाठक बनाए। तब फिर पत्रकारिता ने अपनी अपार संभावनाओं का अनुभव किया था। धर्मयुग 1950 से ही निकल रही थी, लेकिन धर्मवीर भारती के संपादन काल में यानी 1960 से उन्नीस सौ सतासी तक 27 वर्षों तक उसकी सर्वाधिक प्रतिष्ठा रही, जिस समय भारती धर्मयुग का संपादन कर रहे थे। उसी तरह की राष्ट्रीय प्रतिष्ठा 1965 में अज्ञेय के संपादन में निकली दिनमान पत्रिका ने भी अर्जित की थी। सप्ताह भर पाठक उसका इंतजार करते थे। 1975 में देश में इमरजेंसी लगी और प्रेस पर सेंसर लगा तो जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में पूरे देश में इमरजेंसी और सत्ता के जुल्म के खिलाफ आंदोलन शुरू हो गया। इमरजेंसी का विरोध करने का दम बहुत कम समाचार पत्रों में था। अधिकांश समाचार पत्र सत्ता के आगे दुम हिलाने लगे। यह आरंभिक प्रेरणाओं, प्रतिज्ञाओं और प्रयोजन के क्षरण का चरम था।
हिंदी समाचार पत्रों की उस शर्मनाक भूमिका की बानगी धर्मयुग के 3 अप्रैल 1977 में प्रकाशित गणेश मंत्री के वक्तव्य में देखी जा सकती है। गणेश मंत्री ने उसमें लिखा था, यह विचित्र स्थिति है कि आपात स्थिति के दौरान सबसे अधिक जुल्म हिंदी भाषी क्षेत्रों की गरीब जनता पर हुए, लेकिन उस जनता की भाषा के समाचार पत्र आपात स्थिति में ढील आने के बाद भी अपने पाठकों की आपबीती को प्रकाश में नहीं ले आ पाए। यद्यपि यह हिंदी पत्रकारिता का डेढ़ सौवां वर्ष था और आशा की जाती थी कि वे माखनलाल चतुर्वेदी और गणेश शंकर विद्यार्थी की परंपरा की याद ताज़ा करेंगे, पर न तो वे आतंक मुक्त हो पाए, न ही छोटी मोटी सुविधाओं सुरक्षाओं की कोठरी से बाहर निकल पाए। जनवाणी को अभिव्यक्ति देने के बजाय वे सत्ताधारियों की दलाली करने में व्यस्त रहे। अस्सी नब्बे के दशक में हिंदी के जिस दैनिक समाचार पत्र का भारत की समूची सांस्कृतिक संवेदना पर प्रभाव पड़ा वह है जनसत्ता। जनसत्ता जब दिल्ली से 17 नवंबर उन्नीस सौ तिरासी को निकला तो प्रभाष जोशी ने अपनी विशेष संपादकीय टिप्पणी में लिखा था, अखबार अपने पाठकों की आशा आकांक्षाओं और जीवन मूल्यों का आईना होता है। वह पाठकों से बनता है और पाठकों को बनाता है, लेकिन यह अर्थवान प्रक्रिया बिना विश्वसनीयता के नहीं चल सकती। जनसत्ता यह विश्वसनीयता कमाने के लिए निकल रहा है। हिंदी के पाठक जानते हैं कि जनसत्ता वह विश्वसनीयता कमाने में सफल रहा। जनसत्ता सबकी खबर लेता रहा और सबको खबर देता रहा और कारगर ढंग से जनता के सुख दुख को सही अर्थों में प्रतिबिंबित करता रहा। उसने बाजार के दबाव, विज्ञापनदाताओं के दबाव, सरकारी दबाव, सुविधाओं और साधनों के दबाव के आगे सिर नहीं नत किया। नब्बे के दशक में हिंदी की समूची पत्रकारिता किसी न किसी रूप में जनसत्ता से प्रभावित हुई। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद भूमंडलीकरण का दौर आता है और भूमंडलीकरण का दौर हिंदी पत्रकारिता के लिए बहुत उथल-पुथल वाला रहा। भूमंडलीकरण के दबाव ने मीडिया का स्वरूप और चरित्र बहुत हद तक बदल डाला। उदारीकरण के फलस्वरूप उभरी नई विश्व अर्थव्यवस्था में मीडिया संपन्न वर्ग का हिमायती बन गया और हाशिए के समाज के लिए मीडिया में बहुत कम जगह बची या नहीं बची, क्योंकि हाशिए के समाज की बात करते ही मीडिया पर चौतरफा दबाव पड़ने लगते हैं। सरकार से, विधायिका से, अपराधियों से, विज्ञापन देने वाले बड़े औद्योगिक घरानों से और स्वयं मीडिया समूह के अपने प्रबंधन से।
भूमंडलीकरण के गर्भ से जो चिटफंड कंपनियां, शेयर बाजार के दलाल, नॉन बैंकिंग कंपनियां और भवन बनाने वाली स्टेट कंपनियां अचानक प्रकट हुई, उनकी भूमिका के बारे में बात करें तो पश्चिम बंगाल में 2013 ईस्वी के आरंभ में कोलकाता तथा सिलीगुड़ी से प्रकाशित पांच दैनिक अखबारों और दो चैनलों के अचानक बंद हो जाने के कारण 300 से अधिक पत्रकार बेकार होकर सड़क पर आ गए थे। वे सभी अखबार और channel chit fund company Saradha समूह द्वारा प्रकाशित प्रसारित किए जा रहे थे। उस चिट फंड कंपनी ने 2011-12 में कोलकाता और सिलीगुड़ी से हिंदी में दैनिक प्रभात वार्ता, अंग्रेजी में दैनिक बंगाल पोस्ट, उर्दू में दैनिक आज़ाद हिंद तथा बांग्ला में दो दैनिकों सोकाल बेला और कलम का प्रकाशन प्रारंभ किया था। वह समूह बांग्ला में 24 घंटे के चैनल तारा न्यूज़, तारा म्यूजिक और चैनल टेन भी प्रसारित कर रहा था। किंतु चिट फंड कंपनियों पर जब सरकार का शिकंजा कसने लगा और सारधा समूह द्वारा प्रकाशित प्रसारित अखबार और चैनल जब कंपनी का बचाव करने में असमर्थ रहे तो सारधा समूह ने अपने सभी अखबारों और चैनलों का प्रकाशन प्रसारण बंद कर दिया। उसके पहले उन्नीस सौ इक्यानवे और पंचानवे का जो दौर है वह उदारीकरण के आरंभिक वर्षों का दौर है। उस उन्नीस सौ इक्यानवे पंचानवे में जेवीजी और कुबेर जैसी चिटफंड कंपनियों ने भी ऐसा ही किया था। जेवीजी और कुबेर नामक चिटफंड कंपनियों ने अपना कारोबार फैलाने के लिए जेवीजी टाइम्स और कुबेर टाइम्स नामक अखबार निकाले थे। जब वे कंपनियां जनता को तीन साल में धन दोगुना करने का लालच देकर लूट रही थीं तो उनकी ठगी के खिलाफ जनता को सचेत करने के बजाय उन कंपनियों की उद्यमशीलता का प्रशस्तिगान अधिकतर मीडिया कर रहा था। छोटे छोटे निवेशकों की सुधि तब बड़े मीडिया घरानों ने नहीं ली। आज जेवीजी, कुबेर जैसी कंपनियां अरबों रुपए ठग कर गायब हैं। भूमंडलीकरण के ही गर्भ से पेड न्यूज की प्रवृत्ति पैदा हुई है। नब्बे के दशक से ही जितने आम चुनाव हुए उसमें पेड न्यूज का बोलबाला साफ दिखा। चुनाव लड़ रहे प्रत्याशियों के पक्ष में एडवर्टोरियल छापे गए। हद तो तब हो गई जब एक ही निर्वाचन क्षेत्र से दस चुनावी प्रत्याशी थे तो दसों के जीतने संबंधी न्यूज आइटम छपे। पैसे लेकर प्रत्याशियों ने विज्ञापन के बदले न्यूज आइटम अपने पक्ष में छपवाए। सीधे अखबारों के प्रबंधन, उसके बड़े पत्रकारों ने इन प्रचार न्यूज आइटम के विज्ञापन दर से पैसे वसूले। चुनाव आयोग की आचार संहिता, चुनावी प्रचार विज्ञापन पर खर्च की सीमा तय करने की सारी कोशिशें धरी की धरी रह गईं। उदारीकृत नई विश्व अर्थव्यवस्था में मीडिया की भूमिका में आए इस परिवर्तन के बहुत खतरनाक संकेत हैं। भूमंडलीकरण के प्रभाव के अलावा आज की हिंदी पत्रकारिता में बड़ा परिवर्तन तकनीक के प्रभाव के कारण आया है। आज संपूर्ण मीडिया जगत में कंप्यूटर क्रांति की धूम है। यह वेब पत्रकारिता का दौर है। सभी प्रमुख समाचार पत्रों और चैनलों के वेब संस्करण भी निकल रहे हैं। सोशल मीडिया वैकल्पिक पत्रकारिता के रूप में सामने आया है। याद कीजिए कि सोशल मीडिया के मार्फत ही अन्ना हजारे का आंदोलन घर घर पहुंच गया था। वह उस नई पीढ़ी के कारण संभव हुआ जिस पर यह आरोप लगाया जाता रहा है कि वह फेसबुक और मोबाइल में ही व्यस्त रहती है। और सही तो यह भी है कि यही नई पीढ़ी जनांदोलनों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेती रही है। सिर्फ भारत ही नहीं, पड़ोसी बांग्लादेश में शाहबाग के जनांदोलन को वहाँ के किशोरों ने ही सोशल मीडिया के जरिए न सिर्फ जीवित रखा बल्कि उसे फैलाया भी। अरब जगत की क्रांति, लीबिया, मिस्र के लोकतंत्र समर्थक आंदोलनों को बढ़ाने में फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब जैसे सोशल मीडिया की बड़ी भूमिका रही है। कहने की जरूरत नहीं कि सोशल मीडिया अब विकल्प की खोज बन चुका है, लेकिन एक खतरा भी है। आज गूगल, फेसबुक पर अमेरिकी इजारेदारों का कब्जा है और अमेरिका जब चाहे तो एक सेकंड में लोगों के सारे संपर्क समाप्त कर सकता है। एक तरफ सोशल मीडिया ये सारे साधन व्यक्ति को खुलकर अपने विचार प्रकट करने की आज़ादी देते हैं, तो दूसरी तरफ सत्ता और सरकार इस आज़ादी को जब चाहे छीन सकती है।